नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल है। आप सभी का स्वागत है आज की इस क्लास में। आज की जो क्लास है दोस्तों, ये Optics चैप्टर में फिफ्थ लेक्चर है हमारा, जिसमें इसके पहले Optics में हम प्रकाश का परावर्तन पूरे तरीके से पढ़ चुके हैं, जिसको कि हमने YouTube पर part 1, part 2, part 3, refraction part 1, optics part 1, optics part 2, optics part 3 और Optics पार्ट 4 के फॉर्म में हमने उसको जो है वो YouTube पे डाल रखा है। जी हाँ, तो उन चैप्टर्स को भी आप स्टडी कीजिए। साथ में हमने जो पिछली क्लास थी हमारी, उसमें हमने प्रकाश का अपवर्तन, जी हाँ, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के बारे में हमने उसमें बात करी थी और उस क्लास में हमने देखा था कि प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है, किस प्रकार से प्रकाश का अपवर्तन होता है, माध्यम क्या होते हैं, सघन माध्यम क्या होते हैं और विरल माध्यम क्या होते हैं, इसके बारे में हमने बात करी थी। साथ में ही हमने बात करी थी प्रकाश के अपवर्तन के नियमों के बारे में। जी हाँ, तो इतना पढ़ने के बाद जब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं तो अगली जो चीज हमारे सामने आती है, अगला जो हमें पढ़ना होता है वो होते हैं अपवर्तनांक के प्रकार। जी हाँ दोस्तों, हमें पढ़ने होते हैं अपवर्तनांक के प्रकार। जब हम अपवर्तनांकों के प्रकार की बात करते हैं तो दो प्रकार होते हैं दोस्तों हमारे पास अपवर्तनांक के। एक होता है निरपेक्ष अपवर्तनांक, निरपेक्ष अपवर्तनांक, और दूसरा होता है सापेक्ष अपवर्तनांक। निरपेक्ष अपवर्तनांक और सापेक्ष अपवर्तनांक। दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो प्रकाश की चाल होती है c, उसको प्रकाश की चाल को c से दर्शाते हैं और जो होती है कितनी, 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। जी हाँ, ये कितनी होती है, 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड होती है प्रकाश की चाल निर्वात या वायु में। तो ये सर्वाधिक चाल होती है। तो जब दोस्तों हम निरपेक्ष अपवर्तनांक की बात करते हैं, जी हाँ, हम किसके बात करते हैं, निरपेक्ष अपवर्तनांक किसको कहते हैं, इसको एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। मतलब सबसे ज्यादा जिस माध्यम में प्रकाश की चाल होगी वो, और उसके अलावा किसी माध्यम में प्रकाश की चाल जो होगी वो, उसके आधार पर जो है गणना करी जाती है। निरपेक्ष अपवर्तनांक की दोस्तों गणना करी जाती है। तो ऐसा हम जानते हैं कि हम अपवर्तनांक को किस तरीके से परिभाषित करते हैं। तो अपवर्तनांक जब हम निकालेंगे अपवर्तनांक के प्रकारों के आधार पर, जब उसका कौन सा अपवर्तनांक निकालेंगे दोस्तों, निरपेक्ष अपवर्तनांक की जब हम बात करते हैं, जी हाँ, निरपेक्ष अपवर्तनांक की जब हम बात करते हैं तो निर्वात या वायु में प्रकाश की चाल बटे किसी माध्यम में प्रकाश की चाल। जी हाँ, इसको इस प्रकार से दर्शाया जाता है। तो निरपेक्ष अपवर्तनांक, चूंकि अपवर्तनांक जब हम कहीं पे भी लिखेंगे तो अपवर्तनांक को किससे दर्शाते हैं, म्यू से दर्शाते हैं। वही निर्वात या प्रकाश, निर्वात में या वायु में प्रकाश की चाल कितनी होती है, सी होती है, और किसी माध्यम में प्रकाश की चाल होती है वी. जी हाँ दोस्तों, इसे क्या कहते हैं हम लोग, निरपेक्ष अपवर्तनांक या एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के नाम से हम इसको जानते हैं। जी, एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के नाम से इसे जाना जाता है। एक बार फिर से हम देखते हैं कि दोस्तों प्रकाश की चाल जो होती है सबसे ज्यादा कहाँ होती है, सबसे ज्यादा जो प्रकाश की चाल होती है वो वायु या निर्वात में होती है। और जब हम निरपेक्ष की बात करते हैं तो निरपेक्ष मतलब किसी एक ऐसी चीज के आधार पर उसकी गणना करी जाती है जहां उसका मान सर्वाधिक होता है। तो वायु या निर्वात में प्रकाश की चाल जो होती है वो सर्वाधिक 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड होती है। और वहीं उससे अब किसी और माध्यम की जब हम बात करेंगे वायु या निर्वात के अलावा, तो उस माध्यम में प्रकाश की चाल जो है वो कम ही होगी। और इसी चीज को हमने क्या नाम दिया है दोस्तों, निरपेक्ष अपवर्तनांक का हमने इसको नाम दिया हुआ है। इसके बाद में जो हम अगला पढ़ रहे हैं वो होगा हमारा सापेक्ष अपवर्तनांक। जी हाँ दोस्तों, हम क्या पढ़ेंगे इसके बाद, सापेक्ष अपवर्तनांक के बारे में हम पढ़ते हैं। तो देखिए, जिस प्रकार से हमने निरपेक्ष अपवर्तनांक की बात करी उसी प्रकार से हम बात करेंगे सापेक्ष अपवर्तनांक के बारे में। तो आइए देखते हैं सापेक्ष अपवर्तनांक। अब सापेक्ष हम बात करते हैं, जैसे कक्षा में, किसी कक्षा में जब छात्र होते हैं तो एक के सापेक्ष दूसरे की स्थिति, दूसरे के सापेक्ष तीसरे की स्थिति, उसी प्रकार से जब हम इस सापेक्ष अपवर्तनांक की बात करते हैं दोस्तों, तो सापेक्ष अपवर्तनांक को अगर सूत्र के रूप में देखे जाए तो दोस्तों उस आधार पर कुछ ऐसा बोल सकते हैं कि पहले माध्यम में प्रकाश की चाल बटे दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल, पहले माध्यम में प्रकाश की चाल बटे दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल। तो दोस्तों ये जो हम लोग ज्ञात करते हैं कौन सा, सापेक्ष अपवर्तनांक की जब हम बात करते हैं तो अपवर्तनांक को हम दर्शाते हैं म्यू से ही दर्शाते हैं, किंतु पहले माध्यम में प्रकाश की चाल को v1 और दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल को हम v2 से दर्शाते हैं। तो इसके आधार पर हम ऐसा कह सकते हैं कि एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल को जब नापा जाता है और उससे जो अपवर्तनांक ज्ञात होता है उस अपवर्तनांक को हम कौन सा अपवर्तनांक कहेंगे दोस्तों? सापेक्ष अपवर्तनांक का नाम हम उसको देते हैं। जी, अब इतनी बात जानने के बाद हमारे मन में यह प्रश्न उठता है या उठना चाहिए कि आखिर जो ये अपवर्तनांक है यह किन बातों पर निर्भर करता है। जी हाँ, अपवर्तनांक जो है ये किन बातों पर निर्भर करता है, तो उस आधार पर जब हम देखते हैं तो आइए अब देखते हैं कि अपवर्तनांक किन बातों पर निर्भर करता है। तो आइए समझते हैं। तो हमने देखा है शुरू से हम जो पढ़ रहे हैं उस आधार पर ये कि प्रकाश जो है वो सदैव किसी पारदर्शी माध्यम में गमन करता है। प्रकाश जो है वो सदैव किसी न किसी पारदर्शी माध्यम में गमन करता है, अपारदर्शी माध्यम में प्रकाश जो है वो गमन नहीं कर सकता। तो आइए सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि अपवर्तनांक की निर्भरता क्या है। जी हाँ, अपवर्तनांक की निर्भरता कि किसी भी पारदर्शी माध्यम का अपवर्तनांक किन बातों पर निर्भर करेगा। तो सबसे पहले दोस्तों अपवर्तनांक जो है वो सबसे पहले डिपेंड करेगा किस बात पर, तो माध्यम के जोड़े पर। किस बात पर? माध्यम के जोड़े की प्रकृति पर। जी हाँ, माध्यम के जोड़े की प्रकृति पर ये निर्भर करेगा। तो कैसे दोस्तों माध्यम के जोड़े की प्रकृति पर कैसे निर्भर करेगा? तो माध्यम दोस्तों हम जानते हैं दो प्रकार के होते हैं, एक होता है विरल माध्यम और एक होता है सघन माध्यम। प्रकाश किरण सघन से विरल में जाएगी या तो विरल से सघन में जाएगी। ये क्रिया जो है निरंतर चलते रहती है। तो इस आधार पर यदि हम देखा जाए कि विरल माध्यम के सापेक्ष, जी हाँ दोस्तों मैं लिख के बताता हूं आपको, विरल माध्यम के सापेक्ष, विरल माध्यम के सापेक्ष सघन माध्यम का, सघन माध्यम का अपवर्तनांक, जी हाँ, सघन माध्यम का अपवर्तनांक जो है विरल माध्यम के सापेक्ष सरल माध्यम का अपवर्तनांक जो होगा वो कैसा होगा दोस्तों? सीधी सी बात है कि अधिक होगा। जी हाँ, अधिक होगा। और वहीं विरल सघन माध्यम के सापेक्ष विरल का, सघन के सापेक्ष विरल का, विरल माध्यम का अपवर्तनांक जो है वो कैसा होगा? कम होगा।
कम होगा। कभी कभी इसको लिखा जाता है 1 से कम होगा। जी हाँ, 1 से कम होगा। अपवर्तनांक कोई बहुत बड़ी राशि नहीं है, इसका मान जो 1, 2, 3 और 4 इससे ज्यादा कभी इसका मान होता नहीं है। तो अपवर्तनांक का जब मान निकालते हैं कब, जब सघन से विरल माध्यम में जाएंगे, मतलब सघन के सापेक्ष विरल माध्यम का जो अपवर्तनांक होता है वो कम होता है, या ऐसा भी कह सकते हैं कि 1 से कम होता है। ये है पहली निर्भरता दोस्तों। वहीं जब दूसरी निर्भरता की बात करते हैं तो ये बात होती है माध्यम की भौतिक अवस्था पर। जी हाँ, किसके बारे में बात कर रहा हूं मैं? माध्यम की भौतिक अवस्था। दूसरा जो है वो माध्यम की भौतिक अवस्था। तो माध्यम की भौतिक अवस्था के बारे में जब हम बात करेंगे तो भौतिक स्थिति मतलब ऐसा कि भाई एक ही शब्द आता है यहाँ पे, घनत्व। यदि किसी माध्यम का घनत्व अधिक है तो उसका अपवर्तनांक अधिक होगा। मतलब ऐसा लिख दें हम कि घनत्व अधिक होने पर, किसका घनत्व दोस्तों? माध्यम का घनत्व अधिक होने पर, माध्यम का घनत्व अधिक होने पर अपवर्तनांक भी अधिक होता है। जी हाँ, अपवर्तनांक भी अधिक होता है, इसको हमें याद रखना होगा। तो घनत्व के आधार पर बात करी जाए तो एक प्रश्न देता हूं दोस्तों, इसका उत्तर ढूंढिएगा कि ऐसा कौन सा पदार्थ है जिसका घनत्व सर्वाधिक होता है। जी हाँ, ऐसा इस प्रश्न का उत्तर जरूर आप ढूंढिएगा कक्षा के बाद में। वहीं जब हम तीसरी बात करते हैं दोस्तों, तो जो तीसरा है, जो जिस चीज पर निर्भर करता है वो है प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पर। जी हाँ, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है। तो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पर कैसे? तो दोस्तों हम जानते हैं कि पहले लिख लेते हैं प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पर, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पर। तो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य क्यों बोल रहे हैं भाई? अब हम ये जानते हैं कि जो श्वेत प्रकाश है वो कितने रंगों से मिलकर बना है? 7 रंगों से मिलकर बना है, जिसमें बैंगनी है नंबर 1 पर और लाल है नंबर सबसे आखिरी। मतलब ये कि भाई ऐसा बोला जाता है कि बैंगनी रंग या जिस रंग की, जिस रंग का या जिस रंग की तरंग दैर्ध्य, जी हाँ दोस्तों, जिस रंग की तरंग दैर्ध्य, वेवलेंथ, जी हाँ, क्या कहते हैं इसको? वेवलेंथ। जिस रंग की तरंग दैर्ध्य अधिक होगी, जिस रंग की तरंग दैर्ध्य अधिक होगी, क्या कहा दोस्तों मैंने? जिस रंग की तरंग दैर्ध्य अधिक होगी उसका अपवर्तनांक क्या होगा? कम होगा। जिस रंग की तरंग दैर्ध्य अधिक होगी उसके लिए अपवर्तनांक कम होगा, कम होगा। और जिसकी तरंग दैर्ध्य कम होगी उसका अपवर्तनांक जो है वो क्या होगा, उसका अपवर्तनांक अधिक होगा। इसके बाद दोस्तों यदि हम इसको और एक रूप से जानने की कोशिश करें, अगर क्योंकि इसमें होता है अक्सर कंफ्यूजन होता है हमको, तो इसको हम हटा देते हैं यहाँ से और अब इसको और दूसरे तरीके से समझें कि भाई बैंगनी रंग के लिए, जी हाँ ऐसे याद रखेंगे, बैंगनी रंग के लिए माध्यम का अपवर्तनांक सबसे अधिक तथा लाल रंग के लिए माध्यम का अपवर्तनांक सबसे कम होगा। अगर ऐसा याद रखते हैं तो आसानी होगी कि भाई बैंगनी रंग के लिए माध्यम का अपवर्तनांक सबसे अधिक तथा लाल रंग के लिए माध्यम का अपवर्तनांक जो है वो सबसे कम होगा। जी हाँ, ये था हमारा तीसरा बिंदु। इसके बाद जो हमारे चौथे बिंदु की हम बात करते हैं दोस्तों, तो वो है माध्यम का ताप। जी हाँ, माध्यम का ताप। तो दोस्तों ताप बढ़ाने पर क्या होता है? ताप बढ़ाने पर अपवर्तनांक कम हो जाता है। ताप बढ़ाने पर अपवर्तनांक कम हो जाता है, पर इसका अर्थ ये नहीं कि ताप कम करने पर अपवर्तनांक बढ़ेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो दोस्तों हमने सबसे पहली बात जो पढ़ी कि अपवर्तनांक किस चीज पर निर्भर करता है, तो सबसे पहले अपवर्तनांक किस पर निर्भर करेगा? माध्यम के जोड़े पर, कि माध्यम का जोड़ा जो है वो किस प्रकार का है, कि भाई सघन माध्यम के सापेक्ष विरल माध्यम का, तो विरल माध्यम के सापेक्ष सघन माध्यम का अपवर्तनांक क्या होगा, ये हमने देखा। जिसमें हमने ये देखा कि भाई सघन माध्यम जो है विरल माध्यम के सापेक्ष सघन माध्यम का अपवर्तनांक जो होता है, विरल के सापेक्ष सघन का जो अपवर्तनांक होता है वो कम होता है और अधिक होता है, और विरल के सघन के सापेक्ष विरल का जो है वो कम होता है। वही माध्यम की भौतिक अवस्था पर यदि घनत्व अधिक होगा तो अपवर्तनांक भी अधिक होगा। और वही हमने देखा प्रकाश के रंग पर, या कभी कभी पूछा जाता है प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पर, तो बैंगनी रंग के लिए, जी हाँ, बैंगनी रंग के लिए अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है और लाल रंग के लिए अपवर्तनांक जो है वो सबसे कम होता है। साथ में माध्यम का ताप बढ़ाने पर, जी हाँ, माध्यम का ताप बढ़ाने पर उसका अपवर्तनांक कम हो जाता है। जी हाँ, उसका अपवर्तनांक जो है वो कम हो जाता है। इन बातों को याद रखेंगे तो कभी हमारा कोई भी प्रश्न जो है वो गलत नहीं होगा। जी हाँ, गलत नहीं होगा। अब इसके बाद में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या पॉइंट्स टू रिमेंबर, जिसमें पहला पॉइंट दोस्तों ये होगा, ये याद रखिएगा, परीक्षा में कई बार पूछे गए हैं, यदि आपतन कोण का मान कितना हो, शून्य हो तो अपवर्तन कोण का मान भी शून्य होता है, अपवर्तन कोण का मान भी शून्य हो जाता है। दूसरी बात भाई, यदि कोई प्रकाश किरण, यदि कोई प्रकाश किरण किसी पृथक्कारी तल पर, किसी पृथक्कारी तल पर अभिलंबवत, जी हाँ, अभिलंबवत, अभिलंबवत आपतित होती है, अभिलंबवत आपतित होती है तो अपवर्तित किरण के मार्ग में कोई विचलन नहीं होता, कोई विचलन नहीं होता, कोई विचलन नहीं होता। सीधी सी बात है दोस्तों, जब भी कोई अभिलंबवत आएगी किसी तल पर तो वो सीधी चली जाएगी, उसके मार्ग में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि ये तल से कितने कोण पर आएगी, 90 डिग्री के कोण पर आएगी। साथ में तीसरी बात दोस्तों, म्यू मतलब अपवर्तनांक, अपवर्तनांक का मान आपतन कोण पर, निर्भर नहीं करता, आपतन कोण पर निर्भर नहीं करता। जी हाँ। चौथी चीज, जैसा कि हमने एक प्रयोग किया कि भाई एक आयताकार गुटका है, इस आयताकार गुटके में प्रकाश किरण आ रही है, फिर इसके अंदर से इसका मार्ग परिवर्तित हो रहा है, फिर ये बाहर निकल जा रही है। तो इस आधार पर एक निष्कर्ष निकाला गया कि यदि आयताकार गुटके के दोनों ओर का माध्यम, दोनों ओर का माध्यम समान हो तो, ध्यान रखिएगा, प्रकाश किरण का विचलन शून्य होता है, शून्य होता है। जी हाँ, इसको कभी कभी ऐसा डेल्टा बराबर 0 से भी दर्शाया जाता है। जी हाँ, प्रकाश के, तो जैसा कि हमने देखा था कि प्रकाश किरण जो है, जी हाँ, प्रकाश किरण जो है वो जब समांगी माध्यम से चलेगी, किसी माध्यम में प्रवेश करेगी और वापस उसी माध्यम में अपवर्तित हो जाएगी, तो उस स्थिति में दोस्तों ये जो डेल्टा है, विचलन है, इसका मान जो है वो शून्य होता है। अब इसके बाद में एक सबसे महत्वपूर्ण बिंदु होगा दोस्तों हमारे पास में, उस महत्वपूर्ण बिंदु के बारे में हम बात कर रहे हैं कि भाई प्रकाश के आवृत्ति भी होती है, प्रकाश के तरंग दैर्ध्य भी होती है, तो इसमें परिवर्तन भी होता होगा। भाई अपवर्तन की घटना हो रही है, प्रकाश किरण जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रही है तो तब प्रकाश के जो अपवर्तन है उसमें परिवर्तन देखने को मिलेगा हमको। मतलब ये कि उसमें तरंग दैर्ध्य में परिवर्तन हो सकता है, आवृत्ति परिवर्तन, कौन कौन सी चीजों में हो सकता है दोस्तों। तो जब कोई प्रकाश किरण, जी हाँ, इसको याद रखिएगा, पूछा गया है, जब कोई प्रकाश किरण किसी माध्यम में प्रवेश करती है, तब उसकी आवृत्ति अपरिवर्तित रहती है, आवृत्ति जो है वो अपरिवर्तित रहती है, किंतु तरंग दैर्ध्य, किंतु उसकी तरंग दैर्ध्य, चाल और तीव्रता बदल जाते हैं। क्या कहा दोस्तों मैंने? जब भी कोई प्रकाश किरण किसी माध्यम में प्रवेश करती है तो उसकी आवृत्ति, फ्रीक्वेंसी जो है वह अपरिवर्तित रहती है, किंतु उसकी वेवलेंथ, स्पीड, इंटेंसिटी जो है वो बदल जाती है। इस बात को दोस्तों हमें ध्यान रखना होगा। जी हाँ, इस बात को हमें ध्यान रखना होगा कि हमने ये जो आज अभी जो चीजें जानी कि हमने ये जाना कि भाई निरपेक्ष अपवर्तनांक क्या होता है, वो हमने जाना कि जब भी कोई प्रकाश किरण निर्वात या वायु से किसी माध्यम में प्रवेश करती है तो उस स्थिति में जो अपवर्तनांक निकाला जाता है वह निरपेक्ष अपवर्तनांक होता है। किंतु जब किसी एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक निकाला जाता है तो वह सापेक्ष अपवर्तनांक होता है। साथ में हमने यह देखा कि अपवर्तनांक जो है वो किन किन बातों पर निर्भर करता है। तो अपवर्तनांक जो है सबसे पहले माध्यम के जोड़े पर, जी हाँ, माध्यम के जोड़े की प्रकृति पर निर्भर करता है कि भाई विरल माध्यम के सापेक्ष सघन माध्यम का निकाल रहे हैं या सघन माध्यम के सापेक्ष विरल माध्यम का निकाल रहे हैं। तो भाई जब हम विरल के सापेक्ष सघन का निकालते हैं तो अपवर्तनांक जो है वो एक से अधिक होता है, और जब सघन के सापेक्ष विरल का निकालते हैं तो अपवर्तनांक एक से कम होता है। साथ में प्रकाश के रंग पर निर्भरता आई, तो प्रकाश के रंग की जब हम बात करते हैं दोस्तों तो बैंगनी रंग के लिए प्रकाश का उस माध्यम का अपवर्तनांक सर्वाधिक होगा और लाल रंग के लिए माध्यम का अपवर्तनांक जो है वो सर्वाधिक सबसे कम देखा जाएगा। साथ में माध्यम की भौतिक स्थिति पर, अर्थात ये कि यदि किसी माध्यम का घनत्व अधिक है तो उसका अपवर्तनांक भी अधिक होगा, उसका अपवर्तनांक भी अधिक होगा। और आखिरी में हमने चौथा पॉइंट यह देखा था कि यदि किसी माध्यम का ताप बढ़ता है तो उसका अपवर्तनांक जो है वो कम हो जाता है। जी हाँ, और साथ में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु देखे हमने कि यदि कोई प्रकाश किरण किसी पारदर्शी तल पर या किसी अपवर्तक सतह पर अभिलंबवत आपतित होती है तो वह बिना विचलन के गुजर जाती है। जी हाँ, बिना विचलन के गुजर जाती है। और साथ में हमने यह भी देखा कि यदि प्रकाश के गुटके के पहले और आखिरी माध्यम एक जैसे हो, मतलब यदि प्रकाश किरण का पहला माध्यम और अंतिम माध्यम एक ही हो, बीच में वो कितने भी माध्यमों से अपवर्तित हो जाए, पर इस स्थिति में जो है उसका विचलन जो है वो सदैव शून्य होता है। वह अपने मार्ग से जरूर भटकती है किंतु अपने मार्ग को समांतर रखते हुए आगे बढ़ जाती है। जी हाँ दोस्तों, जिसको कि हमने ये बताया कि भाई डेल्टा बराबर 0 होता है, क्योंकि दो समांतर रेखाओं के मध्य का कोण जब निकाला हमने तो यहाँ पे 0 निकल के आया। साथ में म्यू जो है वह म्यू जो है वह अपवर्तनांक जिसको हम कहते हैं, इसका मान आपतन कोण पर निर्भर नहीं करता। इसका मान जो है वह आपतन कोण पर निर्भर नहीं करता है। और वहीं एक और बिंदु हमने जाना कि जब कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो उसकी आवृत्ति जो है वह अपरिवर्तित रहती है। जी हाँ दोस्तों, आवृत्ति जो है वो अपरिवर्तित रहती है, किंतु उसकी चाल, उसके तरंगदैर्ध्य और उसकी तीव्रता जो है वो बदल जाती है। जी हाँ दोस्तों, आवृत्ति सेम रहती है, आवृत्ति में कोई परिवर्तन नहीं होगा, किंतु उसके तरंगदैर्ध्य, चाल और तीव्रता जो है वो बदल जाती है। जी हाँ, तो ये एक खास ही बहुत ही महत्वपूर्ण सी बातें जो है हमने अभी डिस्कस करी दोस्तों। इसके बाद में कुछ छोटे छोटे नियम हैं जिसके बारे में हम बात करेंगे। जी, कुछ छोटे छोटे नियमों के बारे में हम बात करेंगे।